जय हिंद बच्चों, this is Munish Kumar and I welcome to all of you in this video. बच्चे, इस वीडियो में आज हम क्लास थर्ड की second unit Nina and the baby sparrows, Nina और बेबी स्पैरो, उसके क्वेश्चन आंसर्स और फुल एक्सरसाइज जो कि आपको NCERT की मैरी गोल्ड बुक में दी गई है उसको डिस्कस करने जा रहे हैं। तो इस तरह की और वीडियोस देखने के लिए ज़रूर लाइक और सब्सक्राइब कीजिए मेरा YouTube channel Munish Kumar the Educator. तो बच्चों, पिछली वीडियो में हमने इसकी स्टोरी को भी रीड किया था, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूँ, प्लीज़ वहाँ पर जाके उस वीडियो को ज़रूर देखो ताकि आपको पूरे जो आज हम क्वेश्चन आंसर्स और फुल एक्सरसाइज करने जा रहे हैं वो आपको समझ में आ सके। सो लेट्स मूव फर्दर, आगे बढ़ते हैं। So first of all let's have a short overview of the story. सबसे पहले हम स्टोरी का एक छोटा सा ओवरव्यू लेते हैं। बच्चे, स्टोरी में एक नीना है जिसके आंट की मैरिज है और जिसके लिए पूरी फैमिली कहाँ जा रही है, दिल्ली। लेकिन वो खुश नहीं है, वो बहुत ज़्यादा उदास है। अब वो क्यों सैड है वो देखते हैं। उसका मम, उसके मम्मा उसको मार्केट ले गए उसको न्यू ड्रेस दिलाने के लिए, किसके लिए, मैरिज के लिए, लेकिन उसने कोई ड्रेस नहीं खरीदी। उसके बाद मम्मा ने घर आके उससे पूछा कि बेटे क्या कारण है आप इतने सैड क्यों हो? तो नीना ने बताया कि मैं इसलिए सैड हूँ कि एक मेरे रूम में एक बेबी sparrows रहते हैं, उनका नेस्ट है जहाँ पर पापा और मम्मा स्पैरो आते हैं, उनको खाना खिलाते हैं। तो मुझे इस, इस चीज़ से मैं सैड हूँ कि जब हम दिल्ली के लिए जाएंगे, घर को, पूरे घर को लॉक करके, उसके बाद बेबी sparrows को खाना कौन खिलाएगा, क्योंकि हम पूरा घर लॉक कर देंगे। तो पापा और मम्मी स्पैरो, स्पैरो जो बाहर जाते हैं और खाना लेके आते हैं वो उन तक खाना कैसे पहुंचाएंगे, और ये बेबी sparrows तो बेचारे मर जाएंगे। तो जब ऐसा सुना तो मम्मा ने उसको बताया, किसको, किसको बताया बेटे, नीना को। मम्मा ने नीना को बताया कि कोई बात नहीं, टेंशन मत लो, हम क्या करेंगे, आपके रूम की जो विंडो है, जो यहाँ पे विंडोज देखो, ये विंडो हम ओपन रख देंगे जहाँ पर नेस्ट है, और करेंगे क्या कि आपके रूम से सारा सामान बाहर निकाल देंगे और रूम को बाहर से लॉक कर देंगे और विंडो को ओपन रखेंगे, जिससे पापा और मम्मा sparrows बाहर जाएंगे और जो दाना वगैरह जो खाना है, जो फूड है वो लेके आएंगे और बेबी sparrows को खिलाएंगे। तो ऐसा ही मम्मा ने किया और जो नीना, अ, जो थी वो वेडिंग पे खुशी खुशी गई, बहुत एंजॉय किया। और वो जब वापस आई तो उसने देखा कि जो उसके दो बेबी sparrows थे वो इन दिनों में, इतने दिनों में जितने में वो मैरिज पे थी, अ, खूब मोटे मोटे और अच्छे हो गए हैं, अच्छी सेहत वाले हो गए हैं। तो ये सारी स्टोरी थी। तो आगे बढ़ते हैं बच्चों।
So let's start the exercise. हम एक्सरसाइज स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम पेज नंबर 17 पर आपको कुछ क्वेश्चन आंसर्स दिए गए हैं, हम इसको डिस्कस करते हैं। सो फर्स्ट क्वेश्चन है, why was there great, why was there great joy in Nina's house? Nina के घर में बहुत ज्यादा खुशी क्यों थी? There was great joy in Nina's house. Nina के घर में बहुत ज्यादा आनंद था because Nina's aunt was getting married. Nina की जो आंट थी, नीना की जो बुआ या मौसी, उसकी क्या हो रही थी? शादी होने जा रही थी। तो बेटे दे यहाँ पे देखिए आप, वॉज there का बना दिया there was, बाकी सारा same, great joy in Nina's house, in Nina's house. आगे हमने आंसर लिखा है because Nina's aunt was getting married. आगे सेकंड है, why was Nina worried? Nina worried क्यों थी, चिंतित क्यों थी? Nina's family was going to Delhi to attend a marriage. Nina की जो फैमिली थी वो दिल्ली जा रही थी, दिल्ली जा रही थी मैरिज अटेंड करने के लिए। She was worried, वो चिंतित थी, that how would the baby sparrows get their feed, कि जो बेबी sparrows है वो अपना फूड, सॉरी फूड आएगा यहाँ पे, फूड कर लेना बच्चों, वो अपना फूड कैसे लेंगे उसके जाने के बाद, क्योंकि रूम तो लॉक हो जाएगा, और जब रूम लॉक हो जाएगा, सब कुछ लॉक हो जाएगा, तो मम्मा और पापा sparrows को फूड कैसे खिलाएँगे। Third question, what did mother suggest? Mother ने क्या सुजेस्ट किया, क्या सुझाव दिया जब मम्मी से बात की थी ना नीना ने। मदर सुजेस्टेड, मदर ने सुजेस्ट किया that they would leave the window of the room open, कि वो विंडो है जो रूम की वो खुली रखेंगे, and lock the door on the outside, और, अ, रूम को बाहर से लॉक कर देंगे। So the papa and mama sparrows, ताकि पापा और मना-, ममा स्पैरो जो है may feed the baby sparrows comfortably, वो बेबी sparrows को आराम से खिला पाए। Last question, what did Nina find? Nina ने क्या देखा when she came back from the wedding, जब वो शादी से वापस आई। Nina found two fat little sparrows lying, flying, flying आएगा बेटा, ये गलत लिखा हो थोड़ा सा, फ्लाइंग लिख रखा है, ऑल ओवर the room. उसने देखा कि दो मोटे छोटे छोटे जो sparrows है वो पूरे रूम में उड़ रहे हैं। तो दो मिस्टेक से ठीक कर लेना है कि यहाँ पे फूड आएगा और यहाँ पर फ्लाइंग आएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। Now we are at page number 18। Page number 18 पर आपको टॉक टाइम एक सेशन दिया है जिसमें फर्स्ट क्वेश्चन है, how do baby sparrows eat? Baby sparrows कैसे खाते हैं?
तो इसका आंसर है baby sparrows eat baby sparrows खाते हैं। Whatever their papa और mama sparrow bring for them जो भी पापा और ममा स्पैरो उनके लिए लेकर आते हैं। The papa and mama sparrows put food in their beaks पापा और ममा स्पैरो बाहर से खाना कैसे लेके आते हैं? हाथ में थोड़ी लेके आएँगे। उनके तो बिल्कुल छोटे छोटे पंजे होते हैं ना। तो वो क्या करते हैं? बीक में, चोंच में खाना भर के लाते हैं and feed their little ones और अपने छोटे छोटे बच्चों को खिलाते हैं। Second what new things would you like to wear for wedding आप वेडिंग पर क्या क्या नई चीज़ें पहनना चाहोगे? You can say I would like to wear आप क्या स्टार्ट कहाँ से करोगे कि मैं पहनना चाहूँगी? जैसे नीना ने पहना था ना, ऐसे आप क्या पहनना चाहोगी? तो आंसर है I would like I would also like to wear मैं पहनना चाहूँगी a beautiful red frock with high heeled sandal एक बहुत सुंदर वाइट फ्रॉक रेड फ्रॉक जिसके हाई और उसके साथ साथ हाई हील्ड ऊँची हील वाले सैंडल भी। आगे बढ़ते हैं। पिक्चर स्टोरी ये बेटे आपको पिक्चर्स दी गई हैं, वो हमने करेक्ट ऑर्डर में लगाना है। तो चलिए देखते हैं सबसे पहले क्या आएगा। तो इनमें से आपको पता ही बेटे, ये ये मम्मी बाहर विंडो दिखा रही है कि विंडो को ओपन रखे नीना खुश है। तो सबसे पहले तो खुश थी नहीं, सबसे पहले तो मम्मी, ये मम्मी पूछ रहे हैं और ये नीना दिखा रही है कि ये नेस्ट है। और यहाँ पे नीना सैड है तो सबसे पहले एक्चुअली नीना सैड थी, वन नंबर आएगा। उसके बाद मम्मी ने पूछा था वाई कि क्यों क्यों आप सैड हो? फिर नीना ने बताया था कि इसलिए सैड हूँ कि Nina doesn't want to leave the baby sparrow alone वो नीना बेबी स्पैरो को अकेला नहीं छोड़ने चाहती थी। तो मम्मा ने क्या बताया था कि लीव द विंडो ओपन हम विंडो को ओपन रखेंगे। और इससे क्या हुआ था? नीना इज़ हैप्पी अगेन तो ये करेक्ट ऑर्डर है प्रॉपर ऑर्डर जो कि मैंने यहाँ पे लिखा है तो आप भी लिख सकते हैं। सो, अब हम इन इसी जो सेंटेंसेस को यहाँ पे लिखेंगे। फ़र्स्ट था नीना इज़ सैड सेकंड यहाँ से मदर आस्क वाई थर्ड यहाँ से क्या आएगा? Nina doesn't want to leave the baby sparrows alone fourth यहाँ से mother says we will leave the window open ये लीजिए mother says we will leave the window open और फिफ्थ आएगा यहाँ से Nina is happy again Nina is happy again आगे बढ़ते बच्चों now we are at page number nineteen हम पेज नंबर नाइनटीन पे है। यहाँ पे आपको टीम टाइम कुछ टीम टाइम करके एक आपको एक्सरसाइज दी गई है। Would you like to have birds visiting you every day क्या आप चाहते हो कि आपके घर बर्ड्स रोज आपको मिलने आए विज़िट करने आए? Try making a bird bath and a feeding corner for birds आप बर्ड्स के लिए फीडिंग कॉर्नर और एक बर्ड बाथ अपने घर की छत पर रखो। You can place a bowl of water in a quiet corner of the school playground. आप स्कूल के प्लेग्राउंड में भी उसको रख सकते हो। Leave birds bread crumbs, grains etcetera for your feathered friends. अपने दो उन्हीं पंख वालों, पंख वाले मित्रों के लिए आप मीन्स पक्षियों के लिए ब्रेड क्रम्स भी रख सकते हो और ग्रेन्स भी, अनाज भी रख सकते हो। तो बेटा ऐसा जरूर करना आप, ये आपके लिए टास्क कि आप एक कोई बाउल लो, मीन्स कटोरा लो जिसमें पानी डाल के आप स्कूल के या घर के किसी भी कोने पे रख दो वहाँ पर, ताकि जो ऊपर आसमान में जो पक्षी उड़ रहे होते हैं, कई बार उनको बहुत प्यास लगती है, थक जाते हैं, तो वो आपकी छत पर आकर पानी पी सके। इससे आपको बहुत पुण्य लगेगा। तो second, let's draw and colour a bird. हमने एक बर्ड को ड्रॉ करना है और उसको कलर भी करना है। सो ड्रॉ it yourself, ये आपने खुद करना है बेटे, इसको अच्छे से आपने करना है। ओके, लेट्स मूव अहेड, आगे बढ़ते हैं। अभी आपको यहाँ पर एक एक्टिविटी दी है, दी गई है, let's make a bird. Bird को बना-, कैसे बर्ड कैसे बनाया जा सकता है, तो देखो यहाँ पे सारे स्टेप्स लिखे हैं। सबसे पहले आपको क्या क्या चीज़ें चाहिए, ओल्ड ग्रीटिंग कार्ड चाहिए, क्या क्या चाहिए वो सारा यहाँ पे लिखा हुआ है। उसके बाद स्टेप्स लिखे हुए हैं कि स्टेप्स क्या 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 करना है। ग्रीटिंग कार्ड को पहले इस तरह कैसे कटिंग करनी है, फिर ये सारे स्टेप यहाँ पे दिए गए हैं। तो बेटे this is the activity again for yourself, ये एक्टिविटी आपके लिए है, आप इसको जरूर ट्राई कीजिए। आप इस तरह एक बर्ड बना सकते हो with the help of an old greeting cards and all the rest of the things. बाकी सारी चीज़ों की हेल्प से आप ग्रीटिंग कार्ड की हेल्प से और बाकी सारी चीज़ों की हेल्प से आप एक बर्ड को बना सकते हो। तो इसको आप बनाइए ज़रूर। आगे बढ़ते हैं। Next we are working with page number 21। हम पेज नंबर 21 पर आ गए हैं। यहाँ पर आपको एक वर्ड बिल्डिंग गेम दी गई है। यहाँ पे आप देख सकते हो बेटे, आपको ये कॉलम में ब्लॉक में आपको कुछ 1 2 3 4 6 वर्ड्स दिए गए हैं। First beautiful, black, red, happy, tall, fat. बेटे ये डिस्क्राइबिंग वर्ड्स होते हैं। डिस्क्राइबिंग वर्ड्स कौन से होते हैं? एडजेक्टिव। एडजेक्टिव मीन्स खासियत, कोई खास बात। जैसे मैं कहूँ आपको बॉय, अब बॉय तो बॉय है, कोई खास बात नहीं है। टीचर टीचर है, कोई खास बात नहीं है, ठीक है। हीरो हीरो है, कोई खास बात नहीं है। अच्छा ऐसी मैं आपको कह दूं प्लेयर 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 है, कोई खास बात नहीं है, उसमें कोई खास बात तो नहीं, खिलाड़ी तो खिलाड़ी है, ये तो नाउन हो गया। अब अगर मैं कहूँ, एक तो मैंने कहा है बॉय, ये तो नाउन है, एक मैं कहूँ गुड बॉय, तो ये क्या, जो गुड है उसका क्या बन गया? डिस्क्राइबिंग वर्ड मीन्स एडजेक्टिव। ऐसी गर्ल, ये नाउन है, इसमें कोई खास बात नहीं है। लेकिन इंटेलिजेंट गर्ल, तो वो क्या बन गया? इंटेलिजेंट उसका एडजेक्टिव बन गया। उसी तरह के एडजेक्टिव्स आपको यहाँ पर beautiful, black, red, happy, tall, fat यहाँ पे दिए गए हैं, इसको हमने करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अ डैश वुमेन, तो ये कैसी वुमेन दिख रही है आपको यहाँ पे? यस, इसका आएगा फैट वुमेन।
अ डैश रोज, कैसा रोज है? ब्यूटीफुल रोज, यस हो सकता है ब्यूटीफुल भी आ सकता है। ब्लैक रोज तो नहीं है, रेड रोज है, रेड ज़्यादा बेटर रहेगा, तो हमने लगाया रेड। अ डैश बॉय, ये बॉय क्या है बेटे? हैप्पी है ना, खुश है ना, देखो तो a happy boy. A dash peacock, peacock क्या है? ब्यूटीफुल है ना, तो क्या लिखा है हमने? Beautiful peacock. Then a dash board, तो कैसा है बोर्ड? ब्लैक है तो black board. A dash man, कैसा है मैन? टॉल, टॉल मैन। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अभी हमने कुछ यहाँ पे वर्ड्स दिए जिसको हमने ऊंची ऊंची बोलना है, तो यार आप मेरे साथ साथ बोलना, मैं बोलता हूँ। ओके, स्पॉयल, स्पैरो, स्कूल। आप बेटे पीछे पीछे बोलो ताकि आपकी प्रैक्टिस हो जाए। Skirt, scold, spot, speak, scout, skip, skin. तो सारे वर्ड्स एस से स्टार्ट थे। ओके, तो ये वर्ड्स हमने बोले, इसको दोबारा प्रैक्टिस करिए इस वीडियो को स्टिल करके। आगे बढ़ते हैं। So this is the whole for today, ये आज के लिए यही था। तो thanks for watching this video. If you like this video don't forget to like and subscribe my YouTube channel Munish Kumar the Educator. बच्चों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसको आप अपने फ्रेंड्स के साथ और बाकी बच्चों के साथ जो कि थर्ड क्लास में है, जिनको इस वीडियो की ज़रूरत है, उसके साथ ज़रूर शेयर कीजिए ताकि उनको भी एजुकेशन में, उनकी पढ़ाई में हेल्प मिल सके। So thank you very much, thanks a lot.